गाजियाबाद के मुरादनगर शमशान घाट मामले में पुलिस ने एक और आरोपी को गिरफ्तार कर लिया है। आपको बता दें कि पुलिस ने शमशान घाट के गलियारे के निर्माण में अजय त्यागी के पार्टनर रहे संजय गर्ग निवासी नेहरू नगर से पूछताछ की है। पूछताछ में आरोपित ने खुलासा किया कि मुरादनगर हादसे में मौत की छत भ्रष्टाचार के पिलर पर खड़ी की गई थी। नगर पालिका ईओ व अन्य अधिकारियों ने 16 लाख की रिश्वत लेकर शमशान घाट के गलियारे के निर्माण का ठेका दिया था। ठेकेदार अजय त्यागी ने पुलिस पूछताछ में ये बात कबूल की है कि उसने टेंडर प्रक्रिया में 28 से 30 परसेंट कमीशन दिया था। पुलिस ने आरोपित को कोर्ट में पेश किया, जहां से उसे 14 दिन की न्यायिक हिरासत में जेल भेज दिया गया। यहां आपको बता दें कि रविवार को मुरादनगर के शमशान घाट के गलियारे की छत गिरने से अंतिम संस्कार में शामिल होने आए 25 लोगों की दबकर मौत हो गई थी और कई घायल हो गए थे। इस संबंध में पुलिस नगर पालिका ईओ निहारिका सिंह, जेई चंद्रपाल, सुपरवाइजर आशीष व ठेकेदार अजय त्यागी के खिलाफ गैर इरादतन हत्या और गबन का केस दर्ज किया था। पुलिस ने सोमवार सुबह ईओ, जेई व सुपरवाइजर को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया था। बताते चले कि फरार अजय त्यागी निवासी राजनगर सेक्टर सात पर सोमवार रात साढ़े आठ बजे पच्चीस हजार का इनाम घोषित किया गया था। इनाम के तीन घंटे बाद ही पुलिस ने उसे दबोच भी लिया था। एसएसपी कलानिधि नैथानी ने बताया कि अजय त्यागी से पूछताछ के आधार पर निर्माण कार्य में उसके पार्टनर रहे संजय गर्ग निवासी नेहरू नगर को भी गिरफ्तार किया गया है। शमशान घाट हादसे में अब तक कल पांच लोगों को गिरफ्तार किया जा चुका है। अजय त्यागी ने पुलिस को बताया कि वह मैसर्स अजय त्यागी कॉन्ट्रैक्टर नाम की फर्म चलाता है। फरवरी 2020 में ऑनलाइन टेंडर प्रक्रिया के तहत उसकी फर्म को मुरादनगर शमशान घाट के सुंदरीकरण व निर्माण का ठेका मिला था। उसने ये ठेका 55 लाख रुपए में लिया था। उसे मार्च में 26 लाख की पहली किश्त और जुलाई महीने में 16 लाख की दूसरी किश्त मिली है। ठेका आवंटित होने की एवज में उसने जेई के कहने पर नगर पालिका ईओ निहारिका सिंह के कार्यालय में 16 लाख रुपए की रिश्वत दी थी। अजय ने बताया कि अधिकारियों को 28 से 30 परसेंट कमीशन एडवांस देना पड़ता था। अजय त्यागी ने पुलिस को बताया कि शमशान घाट का निर्माण दो महीने में पूरा करना था। कोरोना काल शुरू होने के कारण काम लेट हो गया। अगर समय से निर्माण पूरा न किया जाता तो इस मदद में आई रकम लैप्स हो जाती, इसलिए उसने काम जल्द पूरा करने के लिए एएस कंस्ट्रक्शन कंपनी के मालिक संजय गर्ग को साथ लिया। इसके अलावा आरजी विल्टेज कंपनी के मालिक भानु प्रकाश गर्ग, सचिन गर्ग व विपिन गर्ग को भी साझेदार बनाया। इन सभी के साथ मिलकर उसने निर्माण पूरा कराया। अजय के मुताबिक शमशान घाट के निर्माण के लिए एएस कंपनी की तरफ से ही आशीष को बतौर सुपरवाइजर रखा गया था।
अजय त्यागी ने पूछताछ में खुलासा किया कि शमशान घाट के निर्माण में वह लेंटर व डिजाइन की जरूरत नहीं थी, लेकिन कॉरिडोर की आड़ में भ्रष्टाचार का खेल खेला गया। सरकारी धन का गबन करने के लिए बड़ा बजट बनाया गया। अजय ने खुद कबूल किया कि निर्माण में मानक के अनुरूप सामग्री का इस्तेमाल नहीं किया गया। जेई व ईओ ने पर्यवेक्षण के नाम पर खानापूर्ति की। पुलिस पूछताछ में अजय त्यागी ने बताया कि कमीशन खोरी का जाल ऊपर तक फैला हुआ है। सभी तक तय रकम पहुंचने के बाद ही डेंटर मिलता है और रकम का भुगतान होता है। ठेकेदार अजय त्यागी व उसके पार्टनर संजय गर्ग से पूछताछ में नगर पालिका के अधिकारियों का भ्रष्टाचार उजागर होने के बाद पुलिस ने मुकदमे में भ्रष्टाचार निवारण अधिनियम की धारा भी बढ़ा दी है।
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।
Banquets लाए हैं Incredible Marriage Palace Rajgharana and the finest banquet hall Jyoti Garden. World class catering, centrally air conditioned, lush green lawns, state of the art lightning.
A perfect venue for wedding, launching and parties. Rajgharana and Jyoti Garden at JBD Banquets Enterprise.